जय हिंद दोस्तों, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी कि isro बहुत ही जल्द अपना Chandrayaan3 मिशन लॉन्च करने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग Chandrayaan3 मिशन के बारे में कुछ इम्पोर्टेंट डिटेल्स जानते हैं और जानते हैं इसका कॉस्ट कितना है और इस जो लॉन्चिंग इवेंट है इसको हम लोग कैसे और कहाँ देख सकते हैं। तो देखिए, isro का Chandrayaan3 मिशन isro फ्राइडे यानी कि 14 जुलाई को लॉन्च करने वाला है और इसी लॉन्चिंग के साथ isro एक बहुत ही एलिट क्लब में शामिल हो जाएगा, यानी कि हम लोग कह सकते हैं इंडिया एक बहुत ही एलिट क्लब में शामिल हो जाएगा जहां पर सिर्फ कुछ ही देश ऐसे हैं जिन्होंने चांद पर अब तक सॉफ्ट लैंडिंग की है। तो इसका अगर बजट देखें हम लोग तो Chandrayaan3 का बजट है करीब 615 करोड़ रुपए और इस बजट में से 75 करोड़ रुपए सिर्फ इसका जो लॉन्चिंग कॉस्ट है, यानी कि कल जो लॉन्च होने वाला है ये Chandrayaan3, इसका लॉन्चिंग कॉस्ट ही है 75 करोड़ रुपए। तो क्या है Chandrayaan3? Chandrayaan3 भारत का तीसरा चंद्रमा पर मिशन है, यानी कि तीसरा मून मिशन है। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, 2019 में भी isro ने एक चंद्रयान 2 मिशन लॉन्च किया था, लेकिन उसका जो लैंडिंग के वक्त उसका जो लैंडर था वो सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कर पाया था और इसी के चलते जो लैंडर और जो रोवर था दोनों ही काम नहीं कर पाए, लेकिन उसका ऑर्बिटर काफ़ी दिनों तक काम करता रहा। तो उसी जो सीरीज़ है मिशन की, चंद्रयान 2 के बाद Chandrayaan3 isro लॉन्च करने वाली है। तो इसका लॉन्चिंग इवेंट जो होगा वो होगा फ्राइडे 14 जुलाई को दोपहर के 2:35 पर और ये लॉन्च होगा श्रीहरिकोटा से। तो चलिए अब हम जानते हैं इस मिशन के लिए कौन सा रॉकेट यूज़ किया जा रहा है। तो इस मिशन के लिए GSLV Mark 3 यानी कि जिसको हम लोग LVM3 भी कहते हैं, इसी को यूज़ किया जा रहा है, जो कि चंद्रयान 2 के दौरान भी यूज़ हुआ था, लेकिन इस बार का जो रॉकेट है वो पिछले बार के रॉकेट से काफ़ी इम्प्रूव्ड वर्जन है। तो हम लोग कैसे देख सकते हैं इस लॉन्चिंग इवेंट को? इस लॉन्चिंग इवेंट को देखने के लिए हमें अपना जो आइज़ है वो हमें रखना पड़ेगा www.isro.gov.in पर, और isro इसी वेबसाइट पे अपने इसका जो लिंक है इस इवेंट को लाइव देखने का उसको शेयर करेगी। तो आप लोग अपनी नज़र बनाए रखें isro के ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो Chandrayaan3 के जो रॉकेट है उसमें क्या क्या जा रहा है, यानी कि क्या क्या लॉन्च होगा। तो Chandrayaan3 का जो रॉकेट है उसमें एक प्रोपल्शन मॉड्यूल होगा और ये जो प्रोपल्शन मॉड्यूल है ये ट्रांसपोर्ट करेगा जो लैंडर है जिसका नाम इस बार भी विक्रम रखा गया है और रोवर जो पिछली बार की तरह इस बार भी प्रज्ञान नाम से जाना जा रहा है।
तो ये जो लैंडर है और रोवर है, इनको ये जो प्रपल्शन मॉड्यूल है ये ट्रांसपोर्ट करेगा जो चंद्रमा की ऑर्बिट है वहाँ पर, और वहाँ पर जाकर सेपरेट हो जाएगा। और इसी के साथ यहाँ पर पेलोड भी जा रहा है कुछ, जो स्टडी करेगा पृथ्वी को चंद्रमा से। और विक्रम के साथ भी 4 पेलोड जा रहे हैं, जहाँ पर एक पैसिव पेलोड होगा जो कि नासा की तरफ से यहाँ पर है, और साथ ही प्रज्ञान के साथ 2 पेलोड्स जा रहे हैं। तो ये सभी जो पेलोड्स है और जो रोवर प्रज्ञान है, ये सभी मिलकर चंद्रमा की सतह पर जो एक्सपेरिमेंट्स होंगे चंद्रमा को लेकर उसको कंडक्ट करेंगे और जो रिजल्ट होंगे वो isro के पास भेजेंगे। तो यही था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। और चलिए हम सभी मिलकर chandrayaan3 का जो ये लॉन्चिंग इवेंट होगा इसके साक्षी बने, और इस बार हम सभी प्रे करते हैं isro का यह मिशन सक्सेसफुल रहे और भारत चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंड करने वाला जो एलिट क्लब है देशों का उसमें शामिल हो सके। जय हिंद।